तो मैं study wave से फैज़ल अली और लेकर आ गया हूँ आपके लिए एक और अच्छा टॉपिक। और आज का जो टॉपिक है बेसिकली वो है remuneration to the partners, कि अगर पार्टनर को Salary या Commission दी जाती है तो हम किस किस तरीके से उसकी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करते हैं। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं, हमारा जो चैप्टर चल रहा है fundamental of partnership, fundamental of partnership के अंदर मैंने आपके लिए कई सारी वीडियो तैयार करके और आपको दिखाई, जिसमें हमने, अ, पार्टनरशिप डीड भी पढ़ा, पी एंड एल अप्रोप्रिएशन भी पढ़ा, Partners कैपिटल अकाउंट भी पढ़ा और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी पढ़ा। तो बेसिकली अगर आपने सबसे पहले वो वीडियोस नहीं देखी तो मोस्ट इंपॉर्टेंट आप सबसे पहले वो वीडियोस देखें ताकि आपको आज की क्लास सबसे ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाए। ठीक है बच्चों, और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी से आप जाइए मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए, ताकि फ्यूचर में और भी जो अकाउंटेंसी की और इकोनॉमिक्स की अच्छी अच्छी वीडियोज़ आने वाली हैं आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, वो भी आपको आसानी से प्रोवाइड हो जाए। तो आज का टॉपिक है हमारा Remuneration. Remuneration बेसिकली इसमें दो चीज़ें आती हैं, Salary और Commission. Remuneration की हिंदी मीनिंग होती है मेहनताना देना। तो पार्टनर को Salary और Commission किस तरीके से दी जाती है, उसकी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट हम किस तरीके से करते हैं, आज की पूरी क्लास के अंदर हम वो सीखने वाले हैं। ठीक है बच्चों, चैप्टर था हमारा फंडामेंटल ऑफ पार्टनरशिप, अभी वही चल रहा है और उसके अंदर जो टॉपिक है वो है हमारा Remuneration to the Partners, जिसमें हम Salary और Commission की बात करेंगे जो Partners को दी जाती है। सबसे पहले मैंने इसके अंदर तीन नोट बनाए हुए, note one, note two, note three. Chapter को समझने से पहले, टॉपिक को समझने से पहले हमने ये सबसे पहले तीन नोट अच्छी तरीके से समझने, तब इसके ऊपर न्यूमेरिकल क्वेश्चन करेंगे और फिर सारे क्वेश्चन हमसे आसानी से हो जाएंगे। सबसे पहली बात आती है कि बिजनेस के अंदर पार्टनरशिप डीड एग्जिस्ट करता है कि नहीं। अगर आपके बिजनेस के अंदर पार्टनरशिप डीड एग्जिस्ट करता है तो, अ, एग्जिस्ट करता है या नहीं करता, इसकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है। तो देखते हैं सबसे पहले कि ये हमारी Salary या Commission को किस तरीके से अफेक्ट करता है। अगर आपके बिजनेस के अंदर पार्टनरशिप डीड नहीं है, यानी आप जो बिजनेस कर रहे हो आपने कोई भी पार्टनरशिप डीड नहीं बनाया, तो इस स्थिति में पार्टनर को ना तो कोई Salary देनी है ना ही तो कोई Commission देना है। ठीक है, क्लियर होता है, पार्टनरशिप डीड नहीं है तो Salary Commission की कोई बात नहीं आएगी सामने। अगर आपका पार्टनरशिप डीड है लेकिन वो ये नहीं बताता कि हमने Salary भी देनी है और Commission भी देना है, यानी वो Salary और Commission के रिगार्डिंग बिल्कुल साइलेंट है, वो कुछ नहीं कहता, तो भी हमें Salary और Commission अपनी तरफ से नहीं देना, Salary Commission अलाउ नहीं करना Partners को। ठीक है बच्चों, तीसरी बात समझते हैं जरा से हम। एग्जिस्ट एंड अलाउड कह रहा है कि अगर पार्टनरशिप डीड हमारी एग्जिस्ट करती है और पार्टनरशिप डीड हमारे को कहता है कि Salary देनी है पर मंथ, Salary देनी है क्वार्टरली, Salary देनी है हाफ ईयरली, तो ही हमें Salary देनी है। ठीक है, या फिर हमें बोलता है कि Commission देना है, ठीक है, आफ्टर Commission देना है या बिफोर Commission देना है, तो ही हमें Commission अलाउ करना है। तो इस फर्स्ट नोट के अंदर हमने क्या सीखा कि अगर पार्टनरशिप डीड एग्जिस्ट करता है और पार्टनरशिप डीड कहता है कि Salary भी दो Commission भी दो पार्टनर को, तो ही हमें Salary या Commission पार्टनर को देना है। अदरवाइज कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, हमें पार्टनर को किसी भी तरीके की कोई Salary या Commission अलाउ नहीं करना।
चलिए नोट सेकंड समझते हैं। Salary and commission to the partner is an appropriation of the profit, not charge against the profit. बच्चों मैंने आपको बताया था कि जो चीज़ें पी एंड एल अकाउंट में आती हैं उन्हें हम कहते हैं चार्ज अगेंस्ट द प्रॉफिट, और उसके अंदर बेसिकली ज़्यादातर फर्म के खर्चे हमने देखने को मिले, यानी फर्म के सारे खर्चे हम पी एंड एल अकाउंट के अंदर देखते हैं, जिन्हें हम कहते हैं चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट। फर्म को प्रॉफिट हो या ना हो वो खर्चे आप फर्म को पे करने पड़ेंगे। इसी तरीके से जो पार्टनर की सैलरी और Commission है वो आता है P and L appropriation account के अंदर, और मैंने आपको बताया था कि P and L appropriation account में जितने भी आइटम आएंगे उनको हम क्या कहते हैं, charge, not charge against profit, या हम फिर बोल देते हैं एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट। ठीक है बच्चों, तो ये बात हमें ध्यान रखना है कि जो हमारा सैलरी और Commission है वो हमारा P and L appropriation account में आता है, इसलिए एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट है, और ज़्यादातर प्रॉफिट होने की स्थिति में ही उनको प्रोवाइड किया जाता है। ठीक है, चलिए अगले नंबर पे समझते हैं। अब इसमें दो चीज़ें हैं, एक है हमारा सैलरी, remuneration की बात आती है तो remuneration में दो चीज़ें आती हैं, सैलरी और Commission. तो बच्चों सैलरी के अंदर क्वेश्चन में आपको जो एग्जामिनर है वो ज़्यादा नहीं घुमा सकता, बच्चे सैलरी को आसानी से पिकअप कर लेते हैं, आसानी से पकड़ लेते हैं। जैसे अगर सैलरी में बोलता है पर एनम, ठीक है, यानी कि पूरे साल का देना है तो कोई दिक्कत नहीं है, एक बार में पूरे साल का दे देते हैं। पर मंथ बोलता है तो बारह से इंटू करते हैं, क्वार्टर बोलता है तो चार से इंटू करते हैं, हाफ ईयरली बोलता है तो दो से हम लोग इंटू कर देते हैं। ठीक है, तो सैलरी में वो आपको ज़्यादा नहीं घुमा सकता। अब आते हैं Commission के ऊपर कि Commission पार्टनर किस किस तरीके से Commission दी जा सकती है। बच्चों पार्टनर को Commission दो तरीके से दी जा सकती है, बिफोर चार्जिंग सच Commission और आफ्टर चार्जिंग सच Commission. क्योंकि इलेवेंथ क्लास में हमने एक मैनेजर Commission वाला टॉपिक पढ़ा था, आप लोगों को अगर याद हो तो उसके अंदर हम ये सारी चीज़ें बता चुके हैं कि भाई बिफोर चार्जिंग Commission का मतलब क्या होता है। अगर वो आपको बोलता है नेट प्रॉफिट पे तो नेट प्रॉफिट पे, अगर वो बोलता है आपको नेट डिविजिबल प्रॉफिट पे तो नेट डिविजिबल प्रॉफिट पे देना है आपको। ठीक है, अगर वो बोलता है कि भाई Commission देना है हमें टेन परसेंट, कैसा, बिफोर चार्जिंग Commission. और आपका एग्जाम्पल के तौर पे मैं बोलता हूँ फर्म का नेट प्रॉफिट है एक लाख, ठीक है, और Commission देना है बिफोर कितना, टेन परसेंट। तो हम सीधा क्या करेंगे, एक लाख रुपए का सीधा टेन परसेंट निकालेंगे और हमारा आंसर आ जाएगा टेन थाउजेंड रुपीज़। बात समझ में आ गई बच्चों? तो बिफोर में बहुत आसान है, बिफोर में कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अगर वो नेट प्रॉफिट पे बोलता है तो net profit, net divisible profit पे बोलता है नेट डिविजिबल प्रॉफिट इनटू में रेट बाय हंड्रेड। ठीक है, क्लियर हो गया होगा बच्चों को। ठीक है, आफ्टर चार्जिंग दी Commission बोलता है, अगर आफ्टर चार्जिंग सच Commission बोलता है तो कैसे, अगर नेट प्रॉफिट पे बोलता है तो net profit, net divisible profit पे बोलता है तो नेट डिविजिबल प्रॉफिट, ठीक है, इनटू में रेट और नीचे हंड्रेड प्लस में रेट। मैंने आपको इलेवेंथ क्लास में भी समझाया था कि किस तरीके से आता है, क्योंकि इसके अंदर जो हमारा Commission है वो हमें क्या करना है, चार्ज करने के बाद देना है बेसिकली। तो हम इसमें हंड्रेड प्लस रेट करते हैं और ऊपर हम रेट रखते हैं। ठीक है, अभी हम इनके ऊपर न्यूमेरिकल्स भी करने वाले हैं।
थोड़ा सा इनकी जर्नल एंट्रीज भी हम लोग देख लेते हैं कि जर्नल एंट्रीज किस तरीके से की जाती है। बच्चों, जब पार्टनर को Salary या Commission दिया जाता है तो उसकी जर्नल एंट्री पास की जाती है, यानी allowing remuneration to the partner. Partners को Salary या Commission दी जाती है तो फर्म के लिए खर्चा है डेबिट करते हैं टू Partners करंट या फिर टू Partners कैपिटल अकाउंट। अगर हमने फिक्स मेथड अपनाया हुआ है तो करंट लिखेंगे, फ्लक्चुएटिंग है तो हम कैपिटल लिखेंगे। ठीक है बच्चों, क्योंकि फर्म का खर्चा है, Salary और Commission डेबिट करते हैं और Partners को हम दे रहे हैं तो Partners अकाउंट को हम क्रेडिट करके चलते हैं। इसी तरीके से जब हम इसको ट्रांसफ़र करते हैं P and L appropriation account में, जब हम इसको क्लोज करते हैं तो एंट्री क्या करते हैं, P and L appropriation account debit to partners salary या Commission अकाउंट। आप याद करो P and L appropriation account में किस साइड जाता है, ये डेबिट साइड, तो P and L appropriation account debit to partner salary या Commission. अगर ये दो एंट्रियां याद नहीं करनी, अगर ये दो एंट्रियां याद नहीं करनी, एक एंट्री याद कर लो, इन दोनों का काम खत्म हो जाएगा। अल्टरनेट एंट्री बताता हूँ। Profit and loss appropriation account debit to partners capital या फिर करंट अकाउंट, फिक्स और फ्लक्चुएटिंग के हिसाब से कैपिटल या करंट लिख देंगे। तो profit and loss appropriation account में डेबिट जाता है, Partners के कैपिटल में क्रेडिट जाता है, इसलिए मैंने ये वाली एंट्री भी पास कर ली। ठीक है बच्चों, इसी तरीके से अगर हमने अकाउंट बोला है, बोला है कि P and L appropriation account में Salary और Commission को हमें दिखाना है, तो वो भी हम लोगों को आता है। हम बनाते थे P and L appropriation account, इस तरीके से बनाते थे, पर्टिकुलर रुपीस पर्टिकुलर रुपीस, ये बन जाता था हमारा। हम यहाँ पर क्या लिखते थे बच्चों, नेट प्रॉफिट, उसके बाद यहाँ पर हमारा क्या आता था, टू Salary। ठीक है, अगर दो पार्टनर है ए बी, जो भी Salary आएगी, और टू Commission ए बी, जो भी Commission आएगा। तो इस तरीके से हम इसको P and L appropriation account के अंदर प्रेजेंट करते थे। ठीक है, तो मैंने आपको सारी बातें बताई, पार्टनरशिप डीड के रिगार्डिंग भी बातें बताई, क्या कहता है पार्टनरशिप डीड पी Salary और Commission को लेकर। इसी तरीके से मैंने आपको नोट भी बताया, इसी तरीके से मैंने इसकी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट भी बताई और बताया P and L appropriation account में इसे किस तरीके से हम शो करते हैं। और अगर आपने पी एंड एल एप्रोप्रिएशन की ये वीडियो नहीं देखी तो आप जाइए सबसे पहले वो वीडियो देखिए ताकि और अच्छे से आपको ये समझ में आ जाए। ठीक है, आइए इनके ऊपर न्यूमेरिकल क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं और जल्दी से इस छोटे से टॉपिक को फिनिश करते हैं। चलो बच्चों, हम न्यूमेरिकल क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं इनके ऊपर। सबसे पहले question number 31, Amar, Bhanu and Charu are the partner in the firm. Amar and Bhanu are the get annual salary of 120 per annum each. अब कह रहा है कि अमर, भानु और चारू तीन पार्टनर थे, अमर और भानु को उसमें से Salary मिलती है, दोनों को Salary मिलती है, दो पार्टनर को। ठीक है, 1,20,000 हर एक को मिलती है। They are manage the business, क्यों मिलती है? क्योंकि वो बिजनेस के, अ, मैनेज करते हैं। Net profit for the year, net profit दे रखा है 4,80,000। Determine the share of the profit to be carried to each partner. अब यहाँ पर ये नहीं बोला कि P and L appropriation account बनाकर ही करो, तो इस नॉर्मल बस कैलकुलेशन करके इसके अंदर हमें दिखानी है। तो इसमें अभी Commission नहीं बोला, सिर्फ Salary बोला है, Commission आगे क्वेश्चन में बोलेगा तो अभी वो देखते हैं। ठीक है, आइए इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं।
लीजिए बच्चों, मैंने आपके लिए क्वेश्चन की समरी उतार दी। पार्टनर है तीन, अमर, भानु और चारू। Salary मिल रही है दो का, अमर और भानु को एक लाख बीस हज़ार पर एनम ईच मिल रही है। नेट प्रॉफिट दिया हुआ है, डिटरमाइंड ईच ईच पार्टनर का प्रॉफिट हमें डिटरमाइन करके दिखाना है, ठीक है। तो calculation of net divisible profit, net divisible profit की कैलकुलेशन करते हैं। सबसे पहले नेट प्रॉफिट दिया हुआ हमें क्वेश्चन के अंदर, नेट प्रॉफिट कितना दिया है, चार लाख अस्सी हज़ार। इसमें से हम माइनस करते हैं Salary, Salary माइनस करना है इसमें किस किस का है, ए का और बी का। और ए का Salary अगर हम देखें तो है one lakh twenty thousand, B का Salary भी है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, इसको हमने माइनस करना है, ठीक है। नेट प्रॉफिट दिया था, दोनों की Salary माइनस कर देते हैं, हमारे को क्या पता चल जाएगा नेट प्रॉफिट। इन दोनों को माइनस करने से आ रहा है टू लाख फोर्टी थाउजेंड, यह आ गया आपका नेट डिविजिबल प्रॉफिट। इसमें तीनों Partners के प्रॉफिट हैं, ठीक है, इसमें तीनों Partners के प्रॉफिट हैं। अब हमें इस प्रॉफिट को तीनों पार्टनर के अंदर डिस्ट्रीब्यूट करना है, ठीक है। हम इस सेम कैलकुलेशन को P and L appropriation account के अंदर भी बना के दिखा सकते थे, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इसमें पूछा नहीं गया इसलिए मैंने बनाया नहीं P and L appropriation account, ठीक है। तो profit of, profit of each partner, her partner का प्रॉफिट कितना आएगा, दो लाख चालीस हज़ार रुपये नेट डिविजिबल प्रॉफिट है। और हमारे फर्म के अंदर टोटल तीन पार्टनर हैं, अमर, भानु और चारू, यानी कि इसका हमें रेशो भी नहीं दिया हुआ। अगर रेशो नहीं दिया तो Partners, पार्टनरशिप डीड के अंदर हम क्या मान लेते हैं, पार्टनरशिप में हम इक्वल मान लेते हैं। तो यानी कि तीन पार्टनर है तो मैं तीन से इसे क्या कर देता हूँ, डिवाइड कर देता हूँ, तो हर एक पार्टनर का आ गया एट्टी थाउजेंड रुपीज़, ठीक है बच्चों। तो एक क्वेश्चन हमने ये सोल्व करा जो Salary के रिगार्डिंग था। अब इसी में Salary में वो बहुत सारी मैनिपुलेशन आपके साथ कर सकता है। जैसे यहाँ पर उसने पर एनम दिया है, पर मंथ देता तो मैं बारह से इंटू कर देता, अगर वो हाफ ईयरली देता तो मैं दो से इंटू कर देता, अगर वो क्वार्टरली देता तो मैं इसे चार से इंटू कर देता, ठीक है। अगर उसने तीनों के प्रॉफिट बोला होता, तीनों की Salary बोली होती तो मैं तीनों की Salary अलग-अलग माइनस करता, अगर एक की Salary बोली होती तो सिर्फ एक की Salary माइनस करता। तो वो इस Salary के अंदर ही आपसे बहुत सारी मैनिपुलेशन कर सकता है। आपको ध्यान लगाकर आपको क्वेश्चन को सोल्व करना है कि वो क्वेश्चन के अंदर क्या कह रहा है, ठीक है बच्चों। आइए अब कुछ क्वेश्चन हम कमीशंस के ऊपर भी देख लेते हैं। बच्चों क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में आपको लिए करवाने के लिए जा रहा हूँ। थर्टी थ्री में देखते हैं क्या कहता है। X Y Z are the partner sharing profit and losses equally.
As per the partnership deed, Z is entitled to get a commission of 10% on net profit after charging such a commission. तो ये इंपॉर्टेंट बात है, कह रहे कि जेड को हमें क्या देना है, Commission देना है 10% और आफ्टर चार्जिंग सच Commission. तो मैंने इसका फॉर्मूला भी आपके साथ डिस्कस करा हुआ है, ठीक है, देखते हैं अभी। The net profit before charging a commission, और नेट प्रॉफिट हमें दे रखा है इस Commission को माइनस करने से पहले 2,20,000। Determine the amount of the commission payable to Z. कह रहा है कि जेड को कितनी Commission पे करनी पड़ेगी वो हमें कैलकुलेट करके दिखाइए। आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। बच्चों मैंने आपके लिए क्वेश्चन की समरी उतार दी है। पार्टनर है हमारे पास एक्स वाई जेड, तीनों का बराबर शेयर है। जेड को Commission मिलेगा 10%, ठीक है, और आफ्टर सच Commission मिलने वाला है। नेट प्रॉफिट है 2,20,000 और डिटरमाइन करना है हमें Commission जेड का, ठीक है। आइए स्टार्ट करते हैं। Calculation of commission payable to Z, कि जेड को कितना Commission मिलने वाला है, ठीक है। तो मैंने लिख दिया है, कैलकुलेशन कर रहे हैं जेड को कितना Commission देने वाले। लेकिन इससे पहले हम एक थोड़ा फॉर्मूला देख लेते हैं, क्योंकि इसमें लिखा है after commission, after such commission, यानी कि Commission को माइनस करने के बाद देना है, ठीक है। इसी तरीके से बिफोर वाला भी हो सकता है, तो बिफोर वाले में डायरेक्ट निकल जाता है और आफ्टर वाले में थोड़ा सा हमें फॉर्मूला अलग होता है। ये दोनों फॉर्मूले लिखे हुए हैं। अगर बिफोर है तो कोई दिक्कत नहीं, नेट प्रॉफिट पे जो भी रेट है हम सीधा रेट से इंटू कर देंगे। अगर आफ्टर है तो आफ्टर के अंदर नेट प्रॉफिट या नेट डिविजिबल प्रॉफिट जो भी जिस पे भी हमें बोला गया है हम रेट में रेट को ऊपर रखेंगे और अपॉन में 100 प्लस रेट कर देंगे। तो क्योंकि आफ्टर बोला गया तो हम ये वाला फॉर्मूला इस बार अप्लाई करेंगे, ठीक है। नेट प्रॉफिट के ऊपर बोला गया, नेट प्रॉफिट हमारा 2,20,000 इंटू रेट कितना है 10% अपॉन, और फॉर्मूला क्या था 100 प्लस रेट, ठीक है बच्चों। तो 100 प्लस रेट कितना है 10%, यानी कि 10, ठीक है। तो 2,20,000 इंटू में 10 बाई वन वन ज़ीरो, ठीक है, ये हमने लिख दिया। कैलकुलेशन कर देंगे, कैलकुलेशन करके आ जाएगा आपका ये 20,000। तो 20,000 की Commission हमें किसको देनी पड़ेगी, जेड को देनी पड़ेगी, ठीक है बच्चों। आइए क्वेश्चन और देखते हैं हम। चलिए बच्चों इस टॉपिक का लास्ट क्वेश्चन हम लोग ट्राई करते हैं। क्वेश्चन नंबर 34 मैं आपको लिए करवाने के लिए जा रहा हूँ। A B C D are the partner in a firm sharing profit in the ratio 4 3 2 1, ये इनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो दिया है। It earn a net profit 1,80,000 for the year ended 31 March 2020। Net profit दे दिया कि 1,80,000 रुपये कमाया है last time. As per the partnership deed they are to be a charge a commission 20% on the profit after charging such a commission. कह रहा है कि Partners को Commission दिया जाएगा twenty percent after charging commission, ठीक है, after charging such commission which they will be share. और ये जो Commission है ये सारे Partners के लिए ट्वेंटी परसेंट, और वो इस Commission को इस रेशो के अंदर बांट लेंगे। You are required to show the appropriation of the profit among the partners. कह रहा है कि हमारे को जो कितना कितना प्रॉफिट मिलेगा वो हमें डिस्ट्रीब्यूट करके दिखाना है। तो इस क्वेश्चन में हम P and L appropriation account बना लेंगे और प्रॉपर क्वेश्चन को आपको करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से हम डिस्ट्रीब्यूट करने वाले हैं। ठीक है बच्चों, आइए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। बच्चों मैंने आपके लिए क्वेश्चन की समरी उतार दी है। <clears throat> ए बी सी डी चार पार्टनर हैं, फोर थ्री टू वन में वो शेयर करते हैं। नेट प्रॉफिट दिया हुआ है उनका एक लाख अस्सी हज़ार। Commission मिलेगा सारे पार्टनर को ट्वेंटी परसेंट, किसका? नेट प्रॉफिट का आफ्टर चार्जिंग Commission. और वो जो Commission आएगा उसको हम इस रेशो में Partners के बीच में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। ठीक है, तो आइए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। मैंने फॉर्मेट बना दिया आपके लिए पी एंड एल एप्रोप्रिएशन का जिस तरीके से बनता था। और पी एंड एल एप्रोप्रिएशन में सबसे पहले आता था बाय नेट प्रॉफिट, याद होगा आप लोगों को। ठीक है, नेट प्रॉफिट दिया हुआ है हमारा वन लाख एट्टी थाउजेंड। उसके बाद नेट प्रॉफिट में से हम पी एंड एल एप्रोप्रिएशन में आई you see minus करते थे, Salary वगैरह ये सारी चीज़ें हम माइनस करते थे। ठीक है, तो इसी तरीके से इस क्वेश्चन में तो ऐसा कुछ है नहीं, सिर्फ क्वेश्चन के अंदर Commission है तो Commission माइनस किया जाएगा, टू Commission. ठीक है, Commission के कैसे निकालना है बच्चों? Commission निकालना है नेट प्रॉफिट का आफ्टर चार्जिंग दे रखा है, तो नेट प्रॉफिट हमारा दे रखा है वन लाख एट्टी थाउजेंड, क्योंकि आफ्टर चार्जिंग सच Commission है तो कितने परसेंट है? ट्वेंटी परसेंट, तो ट्वेंटी अपॉन वन ट्वेंटी यानी कि हंड्रेड प्लस परसेंटेज जो भी होगा, तो मैंने इस तरीके से निकाल दिया। Commission समझ में आया सारे बच्चों को किस तरीके से निकाला? नेट प्रॉफिट इनटू में जो भी रेट है Commission का और नीचे हंड्रेड प्लस रेट, ठीक है, क्योंकि हमारे को आफ्टर चार्जिंग Commission दे रखा है। ठीक है बच्चों, ये हमने निकाला, कैलकुलेशन करके आ रहा है आपका थर्टी थाउजेंड, तो टोटल Commission निकल गई थर्टी थाउजेंड। इस Commission को, इस Commission को हमें Partners को देनी है, इस वाले रेशो के अंदर अलाउ करनी है Partners को। ठीक है, तो बांट देते हैं, कितने पार्टनर है, ए बी सी और डी, मेरे पास चार पार्टनर हैं। तो किस किस तरीके से बटेगा, thirty thousand into thirty thousand into thirty thousand into thirty thousand into, ठीक है, किस रेशो में बांटेंगे, इस रेशो में। इनका टोटल कर लेते हैं, इनका टोटल आएगा टेन और सबसे पहले कितना है टू, तो सबसे पहले वाले को मिलेगा टू बाय टेन, दूसरे वाले में कितना है थ्री, तो टोटल कितना है three by ten, two by ten और फिर लास्ट में थ्री बाय टेन। इस तरीके से हम निकाल लेंगे जितना भी कैलकुलेशन करके आएगा। अ, जैसे कि पहले वाले का आएगा आपका सिक्स थाउजेंड, अ, दूसरे वाले का आएगा आपका नाइन थाउजेंड, तीसरे वाले का आएगा आपका सिक्स थाउजेंड और चौथे वाले का आएगा आपका नाइन थाउजेंड। ठीक है बच्चों, इसकी कैलकुलेशन हमें यहीं लिखनी है क्योंकि मैंने मेन अमाउंट बाहर लिख दिया था। ठीक है, अब हमारे को नेट प्रॉफिट निकालना है। टोटल प्रॉफिट हुआ था वन एट्टी, जिसमें से खर्चा दिया हमने Commission का थर्टी थाउजेंड, तो आ जाएगा आपका to net divisible profit. One eighty में से थर्टी थाउजेंड माइनस करेंगे आएगा वन फिफ्टी, यानी एक लाख पचास हज़ार, जो कि हमें डिस्ट्रीब्यूट करना है प्रॉफिट Partners के बीच में, ए के, बी के, सी के और डी के बीच में। ठीक है बच्चों, आइए देख लेते हैं। वन फिफ्टी का प्रॉफिट हुआ जो कि बटेगा इनके बीच में, one fifty into one fifty into one fifty into one fifty into, किस रेशो में बटेगा? Partners की प्रॉफिट शेयरिंग रेशो दे रखी है फोर थ्री टू और वन, फोर थ्री टू और वन, तो टोटल कर लेंगे चार, अ, तीन सात आठ नौ और एक दस, टोटल आ रहा है इनका टेन। यानी कि सबसे पहले वाले का था फोर बाई टेन, दूसरे वाले का था थ्री बाई टेन और तीसरे वाले का था टू बाई टेन और चौथे वाले का था वन बाई टेन। इस तरीके से मैंने लिख दिया। आइए कैलकुलेशन कर लेते हैं। पहले की कैलकुलेशन करके आ रही है सिक्सटी थाउजेंड, दूसरे one fifty into three divide में टेन, ये आएगा आपका फोर्टी फाइव थाउजेंड। ठीक है बच्चों, इसी तरीके से थर्ड वाले का आएगा आपका थर्टी थाउजेंड और लास्ट वाले का आएगा आपका फिफ्टी थाउजेंड, सॉरी फिफ्टीन थाउजेंड। ठीक है, कैलकुलेशन कर देते हैं, टोटल कर देते हैं। वन एट्टी टोटल, बड़ा टोटल था, इधर भी वन एट्टी। ठीक है, तो क्वेश्चन हमने पूरा सोल्व कर दिया। तो बच्चों आज मैंने आपको Partners की Salary और Commission का कैलकुलेशन करना सिखाया है। अगली क्लास हमारी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है जिसके ऊपर बोर्ड में कई बार एग्जाम में जो है क्वेश्चन पूछा गया है, और वो है गारंटी टू अ पार्टनर, कि पार्टनर को किस तरीके से हम गारंटी देते हैं। तो चलिए बच्चों, मिलते हैं हम अगले वीडियो में जिसमें हम guarantee to a partner topic cover करेंगे। ठीक है।